आप देट्डेट आर अटो मेशन का चैनल तो चलो आप चलो करते हैं वाट इस डेटा-PLC टाइप आप डेटा-PLC फस्ट फॉल आप क्रों बॉबर्वर में जाएंगे और गूगल पे टाइप करेंगे डेल्टा एप साइट www.delta.com ये डेल्टा की एप साइट ओपन होई डेल्टा वेल्कम टू डेल्टा ग्रूप इस पर ओके तरहेंगे क्लिक करेंगे यहाँ प्रोड़क्ट में चुनने के बाद फिर यहां आता है ATOMATION में INDUSTRIAL ATOMATION Equipment Control eoculation Network Control । हम पहले देखेंगे INDUSTRIAL ATOMATION के बारे में चलो यहां क्लिक कर देथे क्लिक करने जाएसा बादी ओपन हो जाएगा INDustrial ATOMATION का पेज को इसमें बहुत शारी केटेगरी एक ड्राय यू मोशन कंट्रोलर इसके बाद यहां चंट्रोलर पहले हम जेखेंगे कंट्रोलर के बारे में कंट्रोलर जो plc होते विए लसी का पूल्फार्म प्रोग्रामेबल लजिक कंट्रोलर है तो इस में कलिक करने के बाग नीउ इंडोrov ओपने हो जाए थी तो इसमें बहुत सारे पी ब्ल सी के मोडोल है तो चलो शुरू करते हैं प्रोड़क्ट लिस्ट और शॉपएबल मिड रेंज पी अलसी यह सीरीज यह अभी फिलाल नहीं मार्केट में आया दो आजाया आट रहा तो उसके बाद कॉंपैक्ट मॉडूलार मिड रेंज पील्सी यह सीरीज इसमें उसके बाद प्रोग्रामर लॉजी कंट्रोलर डीवी सिरीज स्लिम सिरीज सब्से ज्यादा यूज होने वाला सिम सिरीज स्लिम सिरीज तो डीवीपी एसी टू सिरीज डीवीपी एसे सिरीज डीवीपी एसे सिरीज डीवीपी एसे सिरीज डीवीपी एसे सिरीज और डीवीपी स्लिम एक्स्पांशन मादो यह सब्से ज्यादा का यूज होने वाले PLC है अभी जो यह हाई परपॉर्मास स्लिंग PLC जो हाई स्पीड आउटपुट रहते है इसमें ज्यादा यूज होता है स्टेपर मोटर और सर्वर मोटर के विए DVP-SV2 सीरीज का यूज होता है और DVP-SX सीरीज जो है यह एनलोग के लिए यह एनलोग इनपुट और आउटपुट आपको मिल सकते है उसके बाद SX सीरीज है और SA2 इसमें इसका CPU है आप यह क्लिक करें हमो उसको उपन कर जेंगे जो है यह कॉंसे सीरीज का है DVP-SV2 जाओ जानलोग जानलोग गोंसे जो है आपको सेह स्क्राइटा कर आपको स्ट आपको अगेंध। this is the expandable with the DBPS series Left side & right side expansion unit इसके हम Right side expansion unit ॏ रखीक आप्याग, Select by the Printing Machine इसके application काहा यहाँ जोथ हहा gonna uh printing Machine, Drying Machine, Container Filter for Vegetation Monitoring in product line जैसे PLCG Link और इसका पेसिबिक जिए MTU Point है इसमें 12 आट इन्पूट ये डिजिटल इन्पूट और फोर डिजिटल आउट्पूट है नेक्सियम आयो जिसको 492 हम मिला सकते हैं ये 12 इंक्लूड करके तो प्रोग्राम कैपेसिटी 16 के स्टेप है और कमपोर्बिल इन आरेस 232 आरेस 485 अंपेटर इन्पूटरम उर्बस आसके वा आर्टिव प्रोटोपाली इसमें हम आसके वा आर्टिव प्रोटोपाली उज कर सकते हैं can be master or slave, यह PLCM master or slave भी यूज़ कर सकते है तो high-speed pulse output support 2.y0, y2 and 100 kHz.2 y1 and y3, 10 kHz inhibitor high-speed output इसको expansible maximum 8 modules, इसको आम 8 modules यूज़ कर सकते है यहां से उसका document हम download कर सकते है download करने के बाद यह new tab वो जाएगा और आपके इसी में इसका video आ जाएगा यहां से हम इसका software catalog यहां पुरा download रसकते है चल आज के लिए इतना ही उसके बाद फिर से हम programive logic controller पर आ जाएगे तो यह वो है dvp series slim CPU उसके बाद आता है dvp series standard CPU उसमे dvp es3 series i es series expansion module dvp sa2 es2 ex2 series and dvp es2 ex2 series expansion module और dvp es series और ex series उसके dvp ec series यहां इसमें delta के अंदर series आई उसके बाद dvp series motion CPU dvp 20 pm dvp 10 pm 20 उसमें इसमें घह input आ हहे चार output है dvp pm series expansion module उस से dvp 15 mc dvp 10 mc प्रोड़क्त लिस्ट है डेल्टा की यहां से आपके अप्लिकेशन की तरह प्रोड़क्त लिस्ट है जो ओगा इसे चुछ करके हाथ वी प्रोड़क्त सकते है अपका खेस Lisa ठाश वाया और जलाक्त घ्राइव बस Way और पीज्सेशन खर दिल्ड़क्त अप्लिवत में खते ही तो इसमें 14 आयो जाए 18 पूट आए वाच ये आउट पूट आए सेम ये से PLC जाए साथ ये PLC चल चलो फिर PLC के पेज पे आखे चलो आज के विए इतना करके टापिक में हम सिखें दे हाउ टू डाउनलोड डेल्टा PLC प्रोग्रामिंग शॉप्टेर डेवल पील शॉप्ट आयस शॉप्ट एंड पीम सॉप्ट क्या होते हैं चलो थैंक्यू